Hello and welcome to our channel my dear tennis friends. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे wimbledon final के बारे में, जो कि है most predicted final of the year, Alcaraz versus Novak Djokovic. So ये गेम बहुत ही थ्रिलिंग होने वाला है, बहुत ही अच्छा होने की उम्मीद है। सो, इस वीडियो में हम कवर करेंगे इनके बीच में हेड टू हेड, इनके जो रिसेंट मैचेस हुए उनके बारे में और इस मैच में कौन जीत सकता है और, और भी बहुत चीज़ बताएंगे। सो, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सो, ये मैच है नंबर वन कार्लोस alcaraz, जो कि रैंकिंग में नंबर वन है इस टाइम पे, और नंबर टू जो कि है नोवाक djokovic. दोनों ने ही यहाँ पर बहुत सारी अचीवमेंट final में आके अचीव कर ली है। जो नोवाक djokovic है अपनी करियर में सेवेंटी वन स्लैम्स खेल चुका है, इकहत्तर बार grandslam खेल चुका है, जिसमें वो थर्टी फाइव बार final में पार्टिसिपेट कर चुका है। मतलब थर्टी सेवेंटी वन में ये थर्टी फाइव फाइनल्स खेल चुका है, जो कि टू रेशियो वन का यहाँ पर इसने एक रेशियो बरकरार रखा। मतलब दो में से एक बार final, final में तो पहुँचता ही है दो स्लैम में एक बार, और उसमें से ट्वेंटी थ्री स्लैम्स जीत भी चुका है। तो इससे बहुत बढ़िया इसके रिकॉर्ड है यहाँ पर स्लैम्स का। तेईस बार ये स्लैम जीत, जीत चुका है यहाँ पर रोलांड गारोस में। अगर ये याला स्लैम जीतता है तो इसके चौबीस हो जाएंगे और ये रॉजर फेडरर के आठ wimbledon टाइटल के बराबर हो जाएगा। और जो वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा grandslam title holder है मार्गरेटा कोर्ट, उसके भी बराबर हो जाएगा। तो इसको ये जीतना मैच बहुत इसके लिए भी इम्पोर्टेंट है, दोनों प्लेयर के लिए इम्पोर्टेंट है। और ये तो एक मिशन में ही है कि दुनिया का सबसे number one grandslam title hold इसको करना है, इसलिए दोनों ही बहुत अच्छे ज़्यादा मोटिवेटेड है इस मैच को जीतने के लिए। वहीं alcaraz की बात की जाए तो इसके बाद भी एक रिकॉर्ड आया है कि ये सेकंड यंगेस्ट इंसान बन गया है जो final खेला है wimbledon का। सोलह साल पहले ही राफेल नडाल ने यहाँ पर wimbledon final में बीस साल की एज में पहुँच गया था और ये बहुत बड़ी बात होती है। बीस साल की उम्र में हम क्या कर रहे थे, मतलब इनसे अपनी कंपैरिजन करें तो हम इनके सामने कुछ भी नहीं थे। हम इतने बड़े हो गए हैं तब भी मतलब इनके ऐसा करियर अचीवमेंट बहुत कमों को भी मिल पाता है, वो भी इतनी यंग एज में। तो ये बहुत ज़्यादा हमारे लिए एक अचीवमेंट भी है, मतलब क्या कहते हैं उसको, इंस्पायरिंग, हमारे लिए इंस्पायर इंस्पिरेशन भी है कि इतनी यंग एज में इतना कुछ अचीव कर सकते हैं तो हम लोग भी कर सकते हैं। सो कार्लोस alcaraz बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड है tennis में और इसका करियर फ्यूचर बहुत ब्राइट लगता है मुझे। सो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा final होने की उम्मीद है। इनकी दोनों की रिसेंट की मैचेस की बात की जाए तो नोवाक djokovic यहाँ पर इसका ड्रॉ ठीक ठाक था, ये सिर्फ यहाँ पर इसके दो ही मैच चार सेट के गए और बाकी सारे मैचेस इसने स्ट्रेट सेट में जीते हैं। सिर्फ ह्यूबर्ट हुरकाज और, ह्यूबर्ट हुरकाज और आंद्रे रुबलेव वाला इसके चार सेट के मैच गए थे, बाकी इसने सारे मैचेस स्ट्रेट सेट में जीते हैं। लास्ट का सीनर जो semifinal हुआ था, लोग कह रहे थे कि ये तीन चार, चार सेट का तो होने की मुझको भी उम्मीद थी, पर इसने स्ट्रेट सेट में ही जीत लिया, तो ये बहुत अच्छे फॉर्म में आ रहे हैं। वहीं alcaraz की बात की जाए तो इसका रिसेंट मैचेस, इसका ड्रॉ बहुत टफ था, ईजी नहीं था इसका टफ जो ड्रॉ है। निकोलस जेरी बेरेटिनी जो ग्रास का बहुत सॉलिड प्लेयर है, उस रूने मेदवेदेव तो सबको ही ये लगभग स्टेट हरा के आ रहा है। सिर्फ इसके दो ही मैचेस जो जैसे Djokovic के दो मैचेस चार सेट के गए थे, उस ये इसके भी चार मैच चार दो मैचेस चार सेट तक गए हैं। बाकी इन दोनों प्लेयर के कोई भी मैचेस कोई भी प्लेयर इनको पाँच सेट तक पुश नहीं कर पाया, तो दोनों इतने ज़्यादा अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। और grasscourt के मैचेस में बहुत अच्छा यहाँ पर grasscourt का बहुत अच्छा मैच होना हो सकता है यहाँ पर final में। और मुझे नहीं लगता इससे पिछले जो इनके बीच में आपस में हुआ था कि रोलैंड गारोस में alcaraz थ्री नील से आ रहा था, इस मैच में ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम ऐसा ऐसा ही होता है ना, जैसे पिछले मैच में कुछ तो सीखा होगा alcaraz ने, थ्री नील से इस, इस बार इसको नहीं हारना चाहिए। क्योंकि जैसे हम ही अपने लाइफ में देख लीजिएगा, पिछले एक बार हम किसी से अगर कुछ हम कुछ हो जाता है तो दोबारा इम्प्रूवमेंट कुछ ना कुछ करते ही हैं। तो वैसे ही मुझे लगता है इस मैच में कुछ ना कुछ ये इम्प्रूव तो करेगा, स्ट्रेट सेट ही नहीं हारना चाहिए, स्ट्रेट सेट हारेगा तो बहुत बुरा लगेगा मुझे इस मैच में। सो देखना पड़ेगा ये मैच कैसे होंगे। दोनों यहाँ पर बहुत सॉलिड खेल रहे हैं। इनके बीच में हेड टू हेड दो मैचेस हो चुके हैं, दोनों के बीच में वन वन टाई है, पर एक भी मैच जो है grasscourt में नहीं हुआ है, दोनों एक क्ले कोर्ट में हुए हैं। एक फ्रेंच ओपन का जो नोवाक Djokovic ने रोलैंड गारोस में से हराया था, और एक मैड्रिड में हुआ है 2022 में जो alcaraz ने तीन सेट में जीता था। तो हेड टू हेड तो अभी grasscourt में नहीं है, और तो हेड टू हेड से हम कंपेयर नहीं कर सकते कि इस मैच में कौन जीतेगा, दोनों ही क्योंकि सॉलिड प्लेयर हैं। अब इनके रिसेंट के मैच की बात की जाए तो दोनों का semifinal यहाँ पर दोनों स्ट्रेट सेट में जीतते हुए आ रहे हैं। alcaraz यहाँ पर मेदवेदेव के साथ खेला था और मेदवेदेव सच में उस मैच में बहुत बेकार खेला, जितना मुझे उम्मीद थी वो उससे भी ज़्यादा बेकार खेला, और उस मैच में उसने बिल्कुल इम्प्रूवमेंट नहीं किया अपने पुराने मैच से। पुराने मैच में भी इतने ज़्यादा बेस लाइन से इतने दूर खेल रहा है, मतलब जो पीछे दीवार आ जाती है वहाँ पर जाके खड़ा हो जाके खेलता है। तो इतने दूर से यहाँ पर alcaraz के साथ उसी टैक्टिक से खेलना मुझे लगता नहीं था कि ऐसे जीतने वाला भी है। alcaraz वहाँ से इसको बहुत सारे alcaraz ने ड्रॉप शॉट मारे और उतने पीछे बेस लाइन के इतने पीछे खड़ा होगा मेदवेदेव तो उतने आगे आने में उसको परेशानी होगी। तो ये हुआ स्ट्रेट सेट में जीता, सिर्फ फर्स्ट टू जो सेट थे आसानी से alcaraz उस मैच में जीता, बस थर्ड सेट में दो बार यहाँ पर मेदवेदेव ने उसको ब्रेक करा, पर उसके बाद भी यहाँ पर थर्ड सेट हार गया। alcaraz उस मैच में बहुत अच्छा खेला, पर मेदवेदेव ने उस, उस मैच में बहुत ज़्यादा मुझे अच्छी परफॉर्मेंस नहीं लगी मेदवेदेव की। alcaraz यहाँ पर उस मैच में बहुत कम उसने अनफोर्स एरर करे और सर्विस भी इसकी बहुत अच्छी लगी उस मैच में। वहीं मेदवेदेव की बात की जाए तो उसकी सेकंड सर्व उस मैच में सिर्फ थर्टी परसेंट के आसपास ही थी, जो कि बहुत ही कम नंबर है। और alcaraz सेकंड सर्व जो भी होती है, क्योंकि फर्स्ट सर्व जो होगी कोई भी इंसान की वो ज़्यादा स्पीड से डालेगा, सेकंड सर्व अपने को सेव करने के लिए थोड़ी कम स्पीड से ही मारते हैं प्लेयर। तो alcaraz जो सेकंड सर्व है अपना ह्यूज फोर हैंड का इस्तेमाल करके आसानी से प्लेयर को आउट कर सकता है। सो Djokovic को इस मैच में भी ध्यान देना पड़ेगा कि सेकंड सर्व में ध्यान देना पड़ेगा। अगर उसकी सेकंड सर्व की स्पीड कम रही तो alcaraz उस पर उस वीक पॉइंट को आसानी से कैश कर सकता है। तो ये बात यहाँ पर Djokovic के लिए एक ध्यान रखने के लिए है।
वहीं Djokovic का सिनर का semifinal की बात की जाए तो Djokovic को सिनर बिल्कुल भी ज़्यादा परेशान नहीं कर पाया, सिर्फ यहाँ पर एक दो ब्रेक पॉइंट अपॉर्चुनिटी सिनर यहाँ पर छः break point break point opportunity generate कर पाया, उसमें भी उसने एक भी बार ब्रेक नहीं कन्वर्ट कर पाया। तो वहीं इस मैच उस मैच में वही डिफरेंस रहा कि जो जो सिनर था एक भी ब्रेक पॉइंट अपॉर्चुनिटी कन्वर्ट नहीं कर पाया। वहीं Djokovic नौ में से दो बार उसको ब्रेक करा और उस मैच को जीत लिया। सिनर के पास मौका भी था, सेकंड सेट में भी उसने फिफ्टीन फोर्टी था, पर Djokovic ऐसा क्लच प्लेयर है कि वो जब उस पर प्रेशर आता है तो और ज़्यादा अपना सॉलिड गेम खेलता है, क्योंकि अगर प्रेशर में वो अपना सर्व उसकी और ज़्यादा बेटर हो जाती है, फोर हैंड बैक हैंड उसके और लाइन पॉइंट पर जाते हैं, तो इसके जब भी जब प्रेशर आता है ना इस पर तो जैसे प्रेशर में और ज़्यादा बढ़िया खेलता है। और इस मैच में भी इसके उतना ज़्यादा से प्रेशर रहेगा नहीं, ज़्यादा प्रेशर alcaraz पे रहेगा, क्योंकि जैसे रोलैंड गारोस में ज़्यादा प्रेशर Djokovic पे था, क्योंकि Djokovic लोग को यही लग रहा था कि alcaraz को वो टूर्नामेंट जीतना चाहिए था, क्योंकि Djokovic की फेवरेट सरफेस क्ले नहीं है, सबसे क्ले की सरफेस बेस्ट है alcaraz की। Djokovic हार्ड कोर्ट और grasscourt में सबसे बेस्ट खेलता है। तो यही है इस मैच में सबसे ज़्यादा लोगों को उम्मीद ये है कि Djokovic जीतेगा, इस पर ज़्यादा प्रेशर नहीं है। पर इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैच है, क्योंकि ये अगर जीतता है तो ये फेडरर की बराबरी कर लेगा और मार्गरेटा कोर्ट के भी बराबरी कर लेगा। सो दोनों के लिए मैच बहुत इंपॉर्टेंट है। और उस सिनर वाले मैच की एक ये बात भी है कि फर्स्ट सर्व यहाँ पर Djokovic की सेवेंटी परसेंट से ऊपर थी, जो कि अच्छी बात है। और उस मैच में जो Djokovic था बहुत ज़्यादा अच्छा, मतलब क्लच पॉइंट जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे फिफ्टीन फोर्टी हुआ तो वहाँ से Djokovic आसानी से वहाँ पर होल्ड कर ले रहा था, उस आसानी से जो सिनर को ब्रेक नहीं करने दे रहा था अपनी सर्व। और जब उसकी ब्रेक पॉइंट अपॉर्चुनिटी आ रही थी, जैसे फॉर थर्टी फोर्टी हुआ तो उसके बाद सीधा वो ब्रेक कर लेता था। तो ऐसी कंडीशन बनती है अगर यहाँ पर, तो बहुत सारे पर याद रखना कि सॉलिड बहुत प्लेयर Djokovic है और वो क्लच पॉइंट आसानी से ले लेता है। एंड अगर ये वाला alcaraz और Djokovic के बीच मैच टाई ब्रेक तक गया तो टाई ब्रेक में भी यहाँ पर Djokovic का बहुत ही सॉलिड यहाँ पर रिकॉर्ड चल रहा है। पिछले मैच में भी एक टाई ब्रेक हुआ थर्ड सेट में, जो कि Djokovic वन थ्री से डाउन था स्टार्ट में, उसके बाद से उसने कमबैक करके फोर सेवन से यहाँ पर सिनर को हरा दिया। तो अभी तक इस साल भी wimbledon में उसने सिक्स टाई ब्रेक लगातार जीती हैं और रोलैंड गारोस में भी सात जीते थे लगातार। सो टाई ब्रेक का तो ये अल्टीमेट बीस्ट है। इस, अगर इस मैच में भी कोई टाई ब्रेक तक गया तो यही उम्मीद करिएगा कि टाई ब्रेक यहाँ पर Djokovic जीतेगा। सो दोनों के सेमीफाइनल्स यहाँ पर स्ट्रेट सेट में गए हैं, जो कि यहाँ पर मुझे तो उम्मीद थी कि ये दोनों जीतेंगे, मुझे कोई यहाँ पर लगता नहीं था कि ये अपसेट करने वाले हैं कोई मेदवेदेव और सिनर। सो वही हुआ, इन दोनों के बीच में semifinal रहेगा।
अब alcaraz इस मैच को कैसे जीत सकता है? alcaraz यहाँ पर ज़्यादा उसका फोर हैंड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है djokovic से, पर बाकी सारे गेम की डायनेमिक्स की बात की जाए तो सर्व जो है वहाँ पर djokovic की ज़्यादा अच्छी है। और सर्व प्लस गेम जो grasscourt में होता है बहुत ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि आपने सर्व करी और सर्व इस टाइप से नहीं करनी चाहिए कि सर्व इस टाइप से करता है djokovic की सेंटर में वो लैंड नहीं होती है। स्पॉट्स होते हैं कुछ यहाँ पर कोर्ट के अंदर ही, अगर उन स्पॉट्स में सर्विस जाती है तो अपोनेंट को उतने ईजी नहीं होते रिटर्न करने को। तो djokovic की सर्व अच्छी है, वो बिल्कुल सेंटर में नहीं मारता है अपने सर्विस गेम। और सर्विस के बाद यहाँ पर नेक्स्ट शॉट जो होता है उसमें पॉइंट लेने का ही बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है वो। तो टेनिस में से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं थर्ड, फिफ्थ और सेवन्थ शॉट्स। जैसे सर्विस करी, जो सर्विस अपोनेंट ने सर्विस को रिटर्न करी, उसके बाद जो थर्ड सेट हुआ उसको पॉइंट जीत लिया, तो या तो थर्ड सेट पॉइंट जीतो या तो फिफ्थ पॉइंट जीतो, उसके बाद रिटर्न करने के बाद जो दोबारा रिटर्न आता है तो सेवन्थ। तो अगर वो प्लेयर, वो जो पॉइंट जो प्लेयर ज़्यादा अच्छा खेलता है वही ज़्यादा मैच को डिक्टेट करता है। सिर्फ सर्व करी, उसके बाद थर्ड सेट थर्ड पॉइंट जीता, उसके बाद फिफ्थ पॉइंट जीता, मतलब पॉइंट रैली जीतती कम से कम grasscourt में करो उतना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और कोर्ट के हिसाब से जो रैली होती है वो grasscourt में सबसे कम होती है, क्योंकि यहाँ पर मार्जिन्स बहुत कम होते हैं। सो, अगर इस मैच में alcaraz को जीतना है तो इसको अपने पिछले बार जैसे रोलैंड गारोस में इसने मिस्टेक की थी, तो बहुत ज़्यादा नर्वस हो गया था। इसको अपनी नर्व को उस मैच में कंट्रोल करना पड़ेगा, क्योंकि पिछले मैच में ये बिल्कुल घबरा गया था उस मैच में djokovic से खेलते हुए। सो इस मैच में वो लग, मुझे लगता है ये थोड़ा इंप्रूवमेंट करेगा पिछले वाले मैच से, और अब नर्व को अच्छा अगर कंट्रोल कर पाया तो अच्छा खासा ये चैलेंज दे सकता है djokovic को। ड्रॉप शॉट्स का इस्तेमाल तो करता ही है और ये टो टू टो फाइट कर सकता है djokovic से। बेस लाइन से भी यहाँ पर बेस लाइन से भी अच्छा खेलता है। तो ये मैच बिल्कुल सॉलिड होने वाला है। अगर तीन सेट में ख़त्म हुआ मैच तो बहुत यहाँ पर अच्छा नहीं होगा। बिल्कुल पिछले वैसे रोलैंड गारोस का final तीन सेट में ख़त्म कर दिया था, ये तीन सेट का ख़त्म होगा तो वैसे कुछ ज़्यादा इंटरटेनमेंट नहीं होगा। तो मैं यही उम्मीद करूँगा ये पाँच सेट का कम से कम ये मैच तो होना चाहिए। और alcaraz को यहाँ पर क्राउड का भी ज़्यादा सपोर्ट रहने वाला है, क्योंकि पिछले मैच में जो देखा वहाँ पर कल जो मैं पता नहीं क्यों djokovic को यहाँ पर बू बू भी हो रही थी, मतलब उसको यहाँ पर क्राउड जैसे कुछ कोई भी पॉइंट क्लोज आ रहा था तो उसको वहाँ से वो मिलना था, मतलब उस टाइप से उसको बू कर रहे थे। तो इस मैच में भी यहाँ पर alcaraz को यहाँ पर क्राउड का थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट रहेगा। पता नहीं क्यों यहाँ पर क्राउड djokovic को हेट कर रही है, मेरे तो समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि इतना बड़ा प्लेयर होने के बावजूद भी क्राउड उसको थोड़ा यहाँ पर उतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं दिखा रही थी और प्लेयर को सपोर्ट दिखा रही है। जैसे नडाल और फेडरर को सपोर्ट मिलता था उतना तो कहीं भी djokovic को सपोर्ट नहीं मिला है यहाँ पर। सो क्राउड सपोर्ट यहाँ पर ज़्यादा alcaraz को ही मिलने वाला है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इसने फ़ैन भी बढ़ा लिए हैं अपने। और इस मैच में एक कंडीशन ये भी है कि अगर वेदर कंडीशन थोड़ी ज़्यादा विंडी हुई तो इस मैच में djokovic उतना ज़्यादा विंडी कंडीशन में अच्छा नहीं खेलता है। तो अगर यहाँ पर चांसेस तो यही है कि इस मैच में बारिश नहीं होगी, अगर रूफ ओपन होती है और अगर विंडी कंडीशन होती है तो उस मैच में थोड़ी Djokovic को उतनी ज़्यादा कंडीशन फेवरेबल नहीं होगी, पर ज़्यादातर मौसम साफ़ ही रहने का और जितनी फास्ट कंडीशन होगी उतना ज़्यादा Djokovic को हेल्प मिलेगी। जैसे वावरिंका वाला मैच जो इसके साथ हुआ था Djokovic के साथ, उसके लिए वो बेस्ट कंडीशन थी, मतलब जितना फास्ट यहाँ पर कोर्ट होगा उतना ज़्यादा फ़ायदा यहाँ पर Djokovic को मिलेगा, और क्योंकि ये फास्ट जितनी कंडीशंस होती हैं उतना ज़्यादा अच्छा ही खेलता है। और Djokovic यहाँ पर उस पर अगर जितना ज़्यादा प्रेशर आता है तो प्रेशर में कुछ और भी ज़्यादा यहाँ पर अच्छा खेलता है। आपने इसका अगर इंटरव्यू भी देखा होगा तो ये खुद कह रहा था अगर जब भी मेरे को प्रेशर आता है तो मेरा एक अंदर से अलग ही का गेम निकल के आता है। सो अगर ये एक दो एक फर्स्ट सेट हार भी गया, सेकंड सेट हार भी गया, तो इसका प्रेशर से और ज़्यादा गेम सॉलिड हो जाता है अगर इस पर प्रेशर पड़ता है तो। और यही है कि अगर Djokovic जो होता है डिफेंड अपोनेंट का जो अटैक होता है उसको डिफेंड भी अच्छा करता है और डिफेंड के साथ ही उसी पॉइंट को अटैक में कन्वर्ट करना भी अच्छे से जानता है। तो अगर ये पिछले मैच में भी देखा ऐसे अब उसने इस पर अटैक पर अटैक किया था तो डिफेंस की पोजीशन से उसी गेम को ये अटैक की पोजीशन में लाके पॉइंट जीत रहा था। तो ये भी इसकी बहुत खास बात है कि डिफेंड वाले पॉइंट को भी अटैक वाले पॉइंट पर कन्वर्ट करके मैच वो वाला गेम जीत जाता है। सो बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो पॉइंट है वो alcaraz के अगेंस्ट है, क्योंकि यहाँ पर इसकी बहुत ज़्यादा वो भी चल रही है। मैंने पिछले मैच वीडियो में बताया था कि स्ट्रीक भी बहुत तगड़ी चल रही है, थर्टी फाइव grandslam का final खेल रहा है और ये दो हज़ार सोलह के बाद सिर्फ एक ही बार हारा है, जो कि दो हज़ार सोलह में हारा है, उसके बाद से कभी हारा ही नहीं है। सो इसकी जो स्ट्रीक है बहुत ही खतरनाक चल रही है, पर कभी ना कभी तो स्ट्रीक टूटनी है। जैसे नडाल की फ्रेंच ओपन की स्ट्रीक चल रही थी एक बार, वो आउट ही नहीं हो रहा था फ्रेंच ओपन में, पर उसके बाद एक टाइम ऐसा है कि दो हज़ार बीस में उसको भी शायद हार का सामना करना पड़ा, क्योंकि स्ट्रीक हमेशा तो चल नहीं सकती, कोई ना कोई प्लेयर का डाउनफॉल कभी ना कभी तो स्टार्ट होना ही है, कभी ना कभी तो उसको मैच हारना ही है। तो इसका डाउनफॉल इसे कब मैच हारेगा wimbledon का वो हम अभी से बता नहीं सकते, पर जब तक चल रही है तब तक इसके साथ तो देना ही है। और मुझे भी लगता है इस मैच में यहाँ पर Djokovic ही को जीतना चाहिए, भले ही वो तीन सेट में जीते, पर तीन सेट में मुझे लगता नहीं है कि जीतेगा। फाइव सेटर मैच होना चाहिए तो बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेगा यार। पर Djokovic पे हम डाउट नहीं कर सकते, डाउट करने वाला इस मैच में हम गए alcaraz ही है, क्योंकि Djokovic ने डाउट करने लायक कोई चीज़ इस मैच में छोड़ी नहीं है, क्यों-, क्योंकि इसके ऐसे कोई वीक पॉइंट बहुत ज़्यादा कम है। अगर या तो इसको कोई इंजरी हुई मैच के बीच में तभी ये हार सकता है, या तो alcaraz बहुत ही ज़्यादा सॉलिड खेल दे तभी हार सकता है। पर alcaraz भी यहाँ पर बहुत सॉलिड खेलते हुए आ रहे हैं, जैसे कि आपने देखा ही होगा पिछले मैचेस, पिछले कुछ मैचेस में इसने बहुत ज़्यादा सॉलिड खेला है। तो इस मैच में क्योंकि मैं स्टार्ट से ही Djokovic के साथ रहा हूँ तो मैं इस मैच में भी Djokovic के साथ ही रहूँगा, क्योंकि इस मैच में जो सर्विस गेम है, सर्विस गेम भी Djokovic का ज़्यादा अच्छा है, बैक हैंड भी ज़्यादा अच्छा है, जो ग्राउंड स्ट्रोक है वो भी ऑलमोस्ट दोनों के बराबर हैं। सिर्फ एक फोर हैंड और जो ड्रॉप शॉट है उसमें ही alcaraz इसमें थोड़ा सा आगे आता है। तो देखना पड़ेगा ये मैच। मैं इस मैच में djokovic के साथ ही रहूँगा, भले ही कुछ भी हो जाए। और मुझे बहुत ज़्यादा दुख रहेगा कि अगर ये वाला मैच तीन सेट में ख़त्म हो जाए तो मुझे बहुत ज़्यादा शौक लगेगा। और, और तीन मैच में तो खैर ये मैच ख़त्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि मुझे बहुत बुरा लगने वाला अगर ये मैच तीन सेट में ख़त्म होगा। सो होप ये मैच पाँच सेट का बने और सबको मज़ा आए इस मैच में। सो अगर आपको ये मैच खेलना है तो आप djokovic के साथ इस मैच में रह सकते हैं। इस मैच में djokovic के साथ रह के ही सेफ रहेगा। पर alcaraz भी यहाँ पर पिछले मैच में अगर आपने देखा होगा रोलैंड गारोस के स्टार्ट में वो अच्छा खेला था और अच्छा खासा यहाँ पर ट्रेडिंग हो गई थी। तो djokovic के साथ रहेंगे तो सेफर साइड रहेंगे, पर alcaraz के साथ रहेंगे तो आप जैकपॉट वाली साइड रहेंगे। तो आप डिसाइड कर सकते हैं आप किस साइड रहना चाहते हैं। कमेंट करिए, बताइएगा कि आपको क्या लगता है इस मैच में किसके ज़्यादा चांसेस हैं। पर उस और अगर आप यहाँ पर हमारे लाइव मैचेस के प्रेडिक्शन चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। सो ये रहेगी आज की प्रेडिक्शन। मैं इस मैच में wimbledon final का चैम्पियन djokovic के साथ हूँ। आपकी क्या प्रेडिक्शन रहेंगी आप भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम यहीं पर tennis trading से रिलेटेड वीडियोस डालते रहते हैं। So thank you for watching the video, have a nice day.